मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे इस चैनल में। और आज जिस राशि के बारे में हम जानकारी करेंगे उसका नाम है कुंभ। तो क्या दोस्तों ये कुंभ राशि है और क्या इसकी चैप्टर वाइज जानकारी है, तो समय न खराब करते हुए फटाफट से जानते हैं इसके बारे में। सबसे पहले बेसिक डिटेल। सबसे पहले बेसिक डिटेल में नाम गु, गे, गो, सा, सी, सु, से, सो और दा। तो गए और स वाली जो सीरीज है उनके जो लोग हैं वो इसके अंदर आते हैं। और ग्रह स्वामी शनि और ग्रह देवता शनिदेव और शिवजी। तत्व वायु, भाग्यांक चार, आठ, तेरह, सत्रह, बाईस और छब्बीस। शुभ दिन शनिवार और राशि चिन्ह कलश या घड़ा पानी का। शुभ रंग नीला, हरा नीला, जैसे कि मोर की जो गर्दन होती है उसमें आप हरा नीला कलर इस तरह का शेडेड देखोगे वो, सलेटी, काला। और समग्र मित्र राशियों में मिथुन और तुला, शत्रु राशियों में मेष, वृश्चिक और धनु, विवाह व भागीदारी राशि सिंह और शुभ रत्न व नीलम। ये इस के बारे में मैं पहले भी बता चुका हूं कि राशियां जो है शत्रु, मित्र और विवाह वाली कुंडली के अनुसार भी बदल सकती है, इसलिए सटीक जानकारी हमें हमेशा कुंडली से ही मिलेगी। ये एक बेसिक डिटेल जो है वो इसकी ये है। अब हम देखते हैं इसकी जीवन शैली के बारे में। शारीरिक संरचना की बात करें हम तो स्लिम होते हैं इस राशि के लोग, कहने का मतलब पतले होते हैं और साथ में इनका कद भी लंबा होता है। हालांकि बाकी शरीर की तुलना में देखेंगे तो गर्दन छोटी और मोटी सामान्यतः देखने को मिलेगी। इनकी नाक बहुत आकर्षक होती है और तराशी भी होती है। इस तरह की कलाकारी वाली नाक आपको उनको मिलेगी जिसको देखते ही मनमोहक वाली स्थिति बन जाएगी। और बाल काले व घने होते हैं। इनकी आंखों में एक जिंदा दिली का एहसास होता है, लेकिन चेहरे पर भाव आपको हमेशा गंभीर मिलेंगे। कुछ मजाकिया किस्म भी कभी-कभी इनका दिख सकती है, हालांकि जो ज्यादातर परसेंटेज है वो गंभीर किस्म के लोगों का ही है। इनकी मुस्कान आपको फिल्टर यानी कि एक मनमोहक एहसास देने वाली होती है। और इसके अलावा इनके गालों पे आप छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा डिंपल देख सकते हैं, ऐसी इनकी क्वालिटी होती है। आवाज स्पष्ट और मुखर होती है, लेकिन कभी-कभी आपको ये सनकी भी प्रतीत होते हैं, वह भी तब जब ये गंभीर नहीं होते हैं इस बात के प्रति। हालांकि इनको कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात का, लेकिन ये बाहर से कैसे दिख रहे हैं चलने दो जो चल रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर इस बात का ये बहुत मजा लेते हैं इस सिचुएशन का। तो ये इनका थोड़ा सा वेट एंड वॉच वाली स्थिति होती है, मजा लेना भरपूर जानते हैं। अब देखते हैं इनका खान पान।
खान पान की बात करते हैं तो इन लोगों को रक्त संचार प्रणाली को अच्छा रखने वाला खाना खाना चाहिए, क्योंकि जो भी प्रॉब्लम हो सकती है वो ब्लड सर्कुलेशन के अंदर ही हो सकती है। इसलिए ब्लड शुगर के लेवल को चेक करवाते रहना चाहिए ताकि वो कंट्रोल में रहे, किसी प्रकार की कोई समस्या की आशंका हो तो वो पता चल जाए। सबसे बढ़िया खाना इनके लिए सलाद, अखरोट, नाशपाती, नींबू, संतरा, सेब, कस्तूरी, मूली, मक्का, आड़ू, अंगूर, खट्टे फल, विटामिन सी वाले इनके लिए बहुत ज्यादा बेटर रहेंगे। और अगर नॉनवेज का यूज करते हैं तो उसके लिए प्रॉन, सीपी, फिश, वो भी समुद्री, यानी कि जो समुद्र में पाई जाने वाली मछलियां हैं या समुद्री खाना जो है इनके लिए दी बेस्ट रहेगा। इनको कोल्ड ड्रिंक और शुगर एडेड वाले जो ड्रिंक्स होते हैं उनसे हमेशा बचने चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में शक्कर होती है जो कि इनके लिए नुकसानदायक हो सकती है। साथ ही इनको जंक फूड खाने की बहुत ज़्यादा आदत होती है, तो इस चीज़ को छुड़वाने के लिए या इस आदत से निजात पाने के लिए स्नैक्स के रूप में ये घर में बने हुए नट्स या घर में बना हुआ कोई नाश्ता है जिसमें फल और सब्जियों का भरपूर इस्तेमाल है, उसमें नट्स भी शामिल है और स्प्राउटेड जो बीज होते हैं उसको ये काम में ले सकते हैं। तो ये इनके लिए बेस्ट नाश्ता रहेगा बजाय बाजार के। और कैफीन जो है वो इनको बहुत जल्दी प्रभावित करती है, इससे ये अपना काफी नुकसान कर सकते हैं। इसको छोड़ने के लिए ये हर्बल टी या दूध का रुख कर सकते हैं, या दूध में अदरक वगैरह डाल करके पिए तो वो भी एक बहुत अच्छा फ्लेवर इनको मिल सकता है, जिससे कि चाय या कॉफी की इनकी जो क्वांटिटी है कम होने लग जाए या बिल्कुल खत्म हो सकती है। तो खान पान का जरा सा ध्यान रखने की जरूरत है, ज्यादा कुछ चेंज करना नहीं है, सब कुछ ठीक है, थोड़ा सा बदल दीजिए इसके अनुसार आपका बहुत शानदार काम हो जाएगा। अब देखते हैं इनका स्वभाव व आदतें। स्वभाव की बातों को थोड़ा सा ध्यान से सुने आप लोग, क्योंकि बहुत एक डिफरेंट किस्म का नेचर है और कहीं ना कहीं डबल मीनिंग आपको इसके अंदर नजर आएंगे। ये लोग सामान्यतः शर्मी, शर्मीले और शांत होते हैं, लेकिन दूसरी ओर ये लोग सनकी और ऊर्जावान भी हो सकते हैं। लेकिन दोनों ही परिस्थितियों में एक कॉमन बात यह है कि ये लोग गहन विचारक होते हैं, वह अत्यधिक बौद्धिक होते हैं, जिन्हें दूसरों की मदद करना बहुत पसंद है। दो पक्षों के बीच यदि समस्या है तो ये बिना दोनों को नुकसान पहुंचाए, या यूं कह सकते हैं कि बिना पक्षपात के ये समाधान निकालने में या उनका समाधान करने में माहिर होते हैं। भले ही इनके पास ऊर्जा का भंडार हो, परंतु उसका सदुपयोग करने के लिए इनको दूर रहकर गहन विचार करना होता है, या अकेले में ही ये अपनी शक्तियों को पहचान सकते हैं और उसके बाद ये जो महान काम करते हैं उसका अंदाजा कई बार इनको खुद को भी नहीं होता है और लोग इस बात की बड़ी प्रशंसा करते हैं। इसके बाद इन्हें इस दुनिया में अपार संभावनाएं नजर आती है कि मैं वाकई में बहुत कुछ कर सकता हूं। ये लोग हर अवसर पर अपने मन का उपयोग करके अच्छा परिणाम लाने में सफल होते हैं, लेकिन यदि इस अवसर पर अपने मन का ये उपयोग नहीं करें तो जीवन से ये ऊबने लगते हैं और जीवन में इसलिए बेस्ट रिजल्ट के लिए इनको कहीं ना कहीं एक प्रेरणा की भी जरूरत होती है कि यानी इनमें सब कुछ है, लेकिन हल्का सा एक किक या हल्की सी एक पीछे से अगर एक मतलब वो थोड़ा सा प्रेशर पड़ गया तो इनके बाद जो ये काम करेंगे शायद ही किसी को उम्मीद होगी। ये लोग कभी-कभी डरपोक और कभी-कभी ज्यादा आक्रामक भी अपने को प्रदर्शित हो सकते हैं, या ऐसा लगता है कि इनका प्रदर्शन इस प्रकार का है जिसमें डरपोक और आक्रामक दोनों के दोनों स्वभाव है अलग-अलग लोगों में, लेकिन साथ में ये दूरदर्शी भी होते हैं और भविष्य देख पाने में कभी-कभी और काफी लोग सक्षम होते हैं कि अगले पांच या दस वर्षों में ये लोग क्या करेंगे। इनको ग्रुप में रहना अच्छा लगता है और चाहते हैं कि ये लोगों से हमेशा घिरे रहें, फिर भी इन्हें एक स्वस्थ तरीके से अपनी भावनाओं को व्यक्त करने की कला सीखना जरूरी है, क्योंकि जैसा ये चाहते हैं ग्रुप में रहना वैसा रह नहीं पाते हैं। कोई कारणों से मनमुटाव हो जाता है और फिर से अकेलापन इनके ऊपर हावी हो जाता है। लेकिन ये इस चीज के प्रति एक समस्या भी पैदा होती है कि ग्रुप में रहने के लिए विश्वास भी करना बहुत जरूरी है, और ये वैसे तो दूसरों की बहुत मदद कर देंगे, लेकिन कभी जब जरूरत पड़ेगी खुद के लिए मदद की तो उसको मांगने में कतराएंगे। इसके पीछे भी कहीं ना कहीं एक ये कारण सामने आता है कि ये दूसरों पे निर्भर होने का जो डर होता है ये इनको लगातार सताता है। लेकिन इनको यह समझने की बहुत जरूरत है, यानी इनके लिए एक सलाह है ये कि यदि हम इंसान के रूप में जन्म लिए हैं तो ये मान के चलना पड़ेगा कि इंसान ही इंसान के काम आता है, मदद लेने व देने से ही काम चलता है। इसमें कोई हर्ज नहीं है कि हम किसी से मदद मांगे या मदद दें, ये दोनों एक गाड़ी के पहिए हैं, दोनों साथ चलेंगे तभी हमारा काम चलेगा। ठीक है, आज आप वेल सेटल है, कर सकते हैं, लेकिन कभी जब जरूरत पड़े तो हिचकिचाए नहीं, अपने लोगों से मदद मांगे। इस बहाने अच्छे और बुरे का भी आपको पता चल जाएगा। इन लोगों में कमाई करने की क्षमता बहुत होती है, परंतु ये इसे महत्वपूर्ण नहीं मानते हैं और यही इनके लिए कहीं ना कहीं तनाव का कारण बनता है, जिसको कि इनको दूर करना जरूरी है। इसलिए थोड़ा सा बैलेंस मामूली सा, यानी दस परसेंट अगर आपने बैलेंस कर लिए सारी चीजें तो आपका पूरा हंड्रेड परसेंट the best हो जाएगा। अब देखते हैं इनके मित्र और परिवार। वैसे तो ये लोग बहुत मिलनसार होते हैं, पर करीबी होने के लिए समय की भी आवश्यकता होती है, जो कम ही दे पाते हैं अपने मित्रों को। इसलिए जो कुंभ राशि के लोग हैं और वो ये मैनेजमेंट कर लेते हैं टाइम का, उनके तो बहुत अच्छे मित्र बन जाते हैं, ग्रुप के अंदर रहते हैं और बहुत उनका मजा रहता है लाइफ में। लेकिन जो ये मैनेज नहीं कर पाते हैं उनके ऊपर अकेलापन हावी हो जाता है और कहीं ना कहीं उनके पास में मित्रों की आपको कमी मिलेगी। ये अपने मित्रों के लिए जरूरी हुआ तो आत्म बलिदान भी कर सकते हैं। बहुत लेकिन इसके लिए भी परिस्थितियां सर्वोपरि है, ऐसा नहीं सबके लिए कर देंगे, ये किसी खास के लिए अपना सब कुछ लुटाने के लिए तैयार रहेंगे, वो परिस्थितियों के अनुसार डिपेंड करता है। और यदि परिवार की बात करें तो परिवार के लोग इनसे बहुत उम्मीद करते हैं और अपने कर्तव्य ये अपने परिजनों के लिए पूरे करते नजर आते हैं, लेकिन यदि परिजन इनकी उम्मीदों को पूरा न करें तो ये उनके साथ में घनिष्ठ संबंध बनाए रखने में असमर्थ हो जाते हैं। यानी ये जितना चाह रहे हैं सामने वाले से अगर 75% भी बैक आ गया जो कमिटमेंट चाह रहे हैं तो ये उनके लिए बहुत कमिटेड हो जाएंगे, बहुत दृढ़ अपना कर्तव्य जो उसको पूरा करेंगे। लेकिन अगर उनको लगता है कि जो चाह रहे हैं वैसा नहीं है तो यहां थोड़ी सी मुश्किल खड़ी हो सकती है। ओवरऑल अगर मैं आपको इसका निष्कर्ष बताऊं तो इस राशि के लोग चाहते हैं कि दुनिया वाले इनको समझें, लेकिन इनका बदलता रवैया और सनकीपन कभी कभार इनके ऊपर बहुत ज्यादा हावी होने की वजह से लोग इनको समझ पाने में असमर्थ हो जाते हैं। जबकि ऐसा नहीं है कि ये लोग हर बार ही गलत हो, कहीं कहीं कुछ मामलों में ये गलत होते हैं, लेकिन इसकी बात की इनको एक पनिशमेंट है या इस बात का इनको भुगतान जो है काफी समय तक करना पड़ता है, ये कहीं ना कहीं इनके ऊपर हावी होने की वजह से, जो कि इनका बदलता रवैया और सनकीपन प्रमुख रूप से शामिल है। अब देखते हैं प्यार व सेक्स। इनके साथ रिश्ते को निभाने के लिए ईमानदारी और निष्ठा का होना बहुत जरूरी है उस इंसान में जो कुंभ राशि से जुड़ना चाहता है। प्यार में ये कुंभ राशि वाले वफादार व प्रतिबद्ध है और कभी भी अपना हक नहीं जमाते हैं उसके ऊपर या अपना हक नहीं जताते हैं। ये अपने साथी को बराबर का मानते हैं और उसको पूर्ण रूप से स्वतंत्रता देने वाले होते हैं। लड़के लड़कियों के बीच में, यानी जो कुंभ राशि के लड़के हैं वो लड़कियों के बीच में आकर्षण का केंद्र होते हैं और वहीं कुंभ वाली जो लड़कियां हैं अपने दिल की भावनाओं को बहुत संभाल करके रखती है और समय आने पर या शादी के बाद या एक किसी खास के लिए उनका संभाल के रखना उनके लिए बहुत जरूरी हो जाता है। इसलिए इन्हें पाना इतना आसान नहीं होता है हर किसी के लिए। और रोमांस की अगर मैं बात करूं तो उसमें इनका जो स्नान है या बाथ टब है या जो शावर है उसका बहुत बड़ा रोल रहता है। आप समझ ही गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। ज्यादा बातें अपन कमेंट्स के थ्रू कर सकते हैं, यहां के लिए इतना ही काफी है रोमांस में। अब देखते हैं अब इनके कैरियर और पैसे के बारे में। नौकरी की बात करें तो नौकरी में उत्साह भरना व व्यावसायिक उद्देश्यों में अपनी कल्पनाशीलता का दोहन करना, ये इस काम में बहुत माहिर होते हैं। इनके लिए जो सबसे बेस्ट करियर है वो ये है कि अवधारणा, यानी कि दिमाग में अगर कोई कल्पना चल रही है तो उसको डेवलप करना और उसे प्रेजेंट करना सबसे बेस्ट करियर में शामिल है। जैसे कि एक्टर, राइटर, टीचिंग, फोटोग्राफी, पायलट आदि इस तरह के ये जो काम है ये ऐसे वातावरण में होते हैं, मतलब उस वातावरण में ये काम करना पसंद करते हैं जहां इनको निर्देशों से मुक्ति मिल सके और ये स्वयं की प्रतिभा को निखारने में इनको पूर्ण स्वतंत्रता का उपयोग कर सकें। यदि ऐसा होता है इनके जीवन में तो ये अपना हंड्रेड परसेंट या बेस्ट देते हैं। आप अपने आसपास नजर दौड़ाएं, सिर्फ कुंभ राशि जिनके नाम स, ग या इससे चालू होते हैं जो मैंने शुरू में बताए, वो आपको बहुत सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते हुए मिलेंगे और पूर्ण रूप से एक ऐसी अपनी कल्पना को सामने लाके साकार करेंगे कि लोगों को लगेगा कि वाकई में इस आदमी में बहुत जबरदस्त क्वालिटी है जिन्होंने सफलता का नया इतिहास रचा है। ये लोग पैसे कमाने व खर्च करने में एक संतुलन बनाना जानते हैं और फैशन में पैसा खर्च करके दिखावा करने में कोई संकोच नहीं करते। सब ऐसा करें जरूरी नहीं है, लेकिन जब कुछ आया है, जब कुछ क्वालिटी है तो उसको दिखाना कोई बुरी बात नहीं होती। किसी में थोड़ा ज्यादा, किसी में थोड़ा कम, ये स्वभाव होता ही है। ये दूरदर्शी होते हैं, वह मानवता को बेहतर बनाने के उद्देश्य से की जाने वाली गतिविधियों में संलग्न व शामिल होना इनको पसंद होता है। लाइक ह्यूमन बीइंग जो काम है उससे रिलेटेड इनको बहुत पसंद आता है कि इंसान है तो इंसान के लिए कुछ ना कुछ इनको करके जाना है। कहीं ना कहीं इनके उद्देश्य अच्छे ही छुपे होते हैं। अब देखते हैं इनके गुण व शक्तियां। गुण में इनकी बात करूं तो प्रगतिशील होना, स्वतंत्र, मानवीय, ह्यूमन बीइंग नेचर और स्थिर, ऐसे गुण इनके अंदर बहुत ही कमाल के देखे जाते हैं जो कि आकर्षक भी हैं और बहुत जरूरी भी है कहीं ना कहीं समाज के कल्याण के लिए और खुद के कल्याण के लिए भी। अब देखते हैं अवगुण व कमजोरियां। भावनात्मक अभिव्यक्ति यानी अपनी जो इमोशनल फीलिंग है उससे ये भागते हैं, मनमौजी होते हैं, अटल होते हैं और एकांत में चले जाना और उसके बाद में कुछ नहीं कर पाना, ये इनके सबसे अवगुणों में शामिल है। अब देखते हैं इनका सौंदर्य। इनको गहरा नीला और गहरा हरा कलर जो है वो सबसे ज्यादा आकर्षित लगने वाला होता है और इससे रिलेटेड ड्रेसेस जो है वो कमाल की लगती है। वैसे इनमें आप देखेंगे प्राकृतिक सौंदर्य इतना है कि किसी बनावटीपन की इनको जरूरत नहीं पड़ती। सभी कपड़ों में ये अच्छे लगते हैं, चाहे वो इंडियन हो, वेस्टर्न हो, इंडो वेस्टर्न हो या कुछ और कैसे भी ले लो, उन सब के अंदर ये बहुत सुंदर और आकर्षक लगेंगे। लेकिन ये साधारण कपड़े भी पहनेंगे तो उसमें भी कुछ न कुछ गजब का आकर्षण आपको इनके अंदर खिंचाव सा महसूस होगा। पुरुष जो है वो चमकीले सूट पहनने से ऐतराज नहीं करते, बल्कि आकर्षण का केंद्र लग सके ऐसे कपड़े और ऐसे वस्त्र जो है मतलब उनका कॉम्बिनेशन करके पहनना उनको बहुत पसंद आता है। वहीं स्त्रियों की मैं बात करूं तो ये तो बिना प्रयास के ही लाइमलाइट में आ जाती है और अच्छा माहौल पर एकाधिकार सा जमाने लगती है। यदि ये किसी पार्टी या किसी ऐसी जगह पे जाएं तो लगभग सबकी नजरों को चुंबक की तरह खींचना इनके लिए बहुत स्वाभाविक है, या ये काम अपने आप ही होने लगता है, ऐसा हम कह सकते हैं। यानी इन लड़कियों को कोई देखे नहीं, ये नामुमकिन सा है। इनके सौंदर्य प्रदर्शन में एक गजब की कशिश होती है जो कि अपने आप वातावरण के अंदर फैलती है और लोग खींचे चले आते हैं। इस तरह का इनके अंदर स्वभाव, इस तरह का मतलब सौंदर्य देखा गया है। अब देखते हैं इनकी पसंद और नापसंद। मित्रों के साथ में मस्ती करना या सहेलियों के साथ में खूब गपशप और मौज मजे उड़ाना, दूसरों की मदद करना, किसी कारण के लिए लड़ना, यानी कोई ऐसी वजह इनको मिलती है सामने वाले के लिए तो उसके लिए लड़ने के लिए तैयार रहते हैं ताकि उसको उसका हक दिला सकें। बौद्धिक वार्तालाप यानी कि एक अच्छी डिस्कशन जिसको बोलते हैं, कॉन्वर्सेशन करने में बहुत मजा आता है। और अच्छा श्रोता जो ये खुद भी हैं और सामने वाले को भी चाहते हैं कि ऐसा मुझे सुने और मैं उसकी सुनूं। अब इनकी नापसंद, अंकुश में रहना या अंकुश वाली स्थिति, टूटे हुए वादे, अकेला रहना, सुस्त या उबाऊ स्थिति और इनसे जो कोई भी असहमत है वो लोग इनको सख्त रूप से नापसंद है। अब देखते हैं इनका स्वास्थ्य और सलाह। इनकी हड्डियां जो होती है अपेक्षाकृत थोड़ी सी कमजोर होती है और लोगों के मुकाबले, अतः इससे संबंधित रोग इनको हो सकते हैं। लेकिन उससे बचने का सबसे बेस्ट इलाज है कि ये कैल्शियम का भरपूर उपयोग करें और जैसे कि दूध में और इससे बने हुए जो प्रोडक्ट्स हैं उनको लेते रहें। दही तो स्पेशली खूब खाएं और रोजाना खाएं, अन्यथा छोटी मोटी चोट से भी हड्डियों के टूटने की या विकार होने जैसी स्थिति उनके अंदर पैदा हो सकती है। खाने पीने में ये बहुत मजे करते हैं और फिर भी स्लिम रहते हैं अक्सर। सब लोग ऐसे हो मैं नहीं कहूंगा, क्योंकि मोटे भी कई बार होते हैं, जबकि मैंने खुद ने भी ऐसे लोग देखे हैं जो मोटे हैं कुंभ राशि वाले। लेकिन जनरली जो है पाचन तंत्र इनका बहुत अच्छा होता है, इसलिए जो खाते हैं वो सही तरह से पच जाता है और हर तरह से ये स्वास्थ्य के मामले में ठीक है। बस ये छोटी मोटी कोई समस्या है इनसे इनको बचने की जरूरत है, जिनके अंदर प्रमुख रूप से चिंता करना है। यदि ये चिंता करना छोड़ दे तो इनके लिए बहुत बेटर रहेगा, वरना नर्वस सिस्टम जो है वो फेल हो सकता है और उससे रिलेटेड प्रॉब्लम, ब्रेन ट्यूमर, मिर्गी, कभी-कभी सिर में बहुत तेज दर्द, इस तरह की समस्याएं हो सकती है। और इससे बचना चाहते हैं तो उसके लिए योगा सबसे बेस्ट इलाज है। बाकी जो ये अपना डेली कुछ करना चाहते हैं डॉक्टर्स वगैरह वो कर सकते हैं, लेकिन अगर कुछ देर के लिए योगा को अगर अपने जीवन में शामिल कर लेंगे, जिसमें भ्रामरी और कपालभाति मुख्य रूप से शामिल है, तो इनके लिए ये माइग्रेन या जो नर्वस सिस्टम फेल होने वाली कंडीशन है कभी आएगी नहीं, और आएगी तो इनको काफी मदद मिलेगी उसके अंदर इसको सॉल्व करने में।
ओवरऑल अगर मैं देखूं तो ये लोग एक अच्छे स्वास्थ्य के साथ में एक बहुत अच्छी उम्र यानी बुढ़ापे तक जीवन जीते हैं, क्योंकि खास प्रॉब्लम इनको होने वाली नहीं है। कोई आदतें ही गलत हो जाएं तो बात अलग है, उसमें प्रॉब्लम कुछ भी हो सकती है। बाकी ओवरऑल बहुत बढ़िया एक अच्छी शानदार राशि का आज चैप्टर आपके सामने यहाँ पूरा होता है। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, लेकिन उससे पहले जो मेरे नए मेहमान इस वीडियो को यहाँ तक सुन रहे हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद, और यहाँ तक आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएं। बाकी लाइक, कमेंट्स और शेयर का जो सिलसिला आपने जारी किया है उसके लिए बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लास्ट राशि मीन राशि और बची है उसके बाद। Thank you very much.